हेलो फ्रेंड्स, आप आईएएस यूट्यूब चैनल में आप सबों का स्वागत है। UPSC prelims 2021 के अंतर्गत अक्टूबर महीने का ये हमारा तीसरा डिस्कशन वीडियो है। चलिए हम आज का अपना डिस्कशन शुरू करते हैं। हमारे डिस्कशन का पहला टॉपिक मैपिंग से रिलेटेड है। जो स्थल न्यूज़ में है वो चुसुल है। चुसुल है कहाँ पर? तो फ्रेंड्स, ये भारत में लद्दाख के लेह जिले में स्थित है। ये एक छोटा सा गांव है। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि भारत और चीन के बीच जो सीमा विवाद उत्पन्न हुआ है, उसके बाद दोनों ही देशों के जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, दोनों ही देशों के सेनाओं के जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, वो आपस में मिलकर इसी गांव में बैठक कर रहे हैं, इसलिए ये न्यूज़ में है। एक अन्य कारण से भी ये स्थल महत्वपूर्ण है। उन्नीस सौ बासठ में जब भारत और चीन के बीच युद्ध हुआ था, उस समय इसी जगह पर भारत ने अपने आप को वीरतापूर्वक युद्ध लड़ते हुए इस स्थल को बचा लिया था, जीत लिया था। ये लद्दाख में, लद्दाख के लेह के अंतर्गत लगभग 4360 मीटर की ऊंचाई पर है। कुछ अन्य क्षेत्र जो इसके आसपास हैं वो रेजांगला, ये एक दर्रा है। पांगोंग तसो झील, ये एक झील है जो कि लद्दाख में खारे पानी का झील है। तो ये भी वो स्थल है जिसे आपको याद रखना है। अगर हम बात करें मैपिंग में ये कहाँ पर है तो आप देख सकते हैं ये हमारे प्यारा भारत का जम्मू कश्मीर, ये लद्दाख का इलाका और ठीक उसी के लेह में एक छोटा सा गांव चुसुल, इसे आप देख सकते हैं। चलते हैं हम आगे। हमारे डिस्कशन का दूसरा टॉपिक अर्थ शॉट प्राइज से संबंधित है। इस प्राइज, इस पुरस्कार की शुरुआत प्रिंस विलियम और द रॉयल फाउंडेशन के द्वारा की गई है। ये पुरस्कार किसको दिया जाएगा? फ्रेंड्स, इस पुरस्कार को उस संस्थान, उस संगठन, कोई देश, कोई सरकार या फिर कोई समूह, कोई भी हो, किसी को भी दिया जा सकता है। क्यों दिया जाएगा? यदि कोई ऐसा संगठन है या तो देश है या तो व्यक्ति है जो आने वाले समय में पर्यावरण के द्वारा जो संकट का सामना किया जाना है, उन समस्याओं को कम करने के लिए, उन समस्याओं से निपटने के लिए यदि कोई तरीके निजात करता है या तो कोई तकनीक बनाता है, कोई ऐसे प्रणाली को विकसित करता है, कुछ ऐसे नीति लागू की जाती है जिसकी वजह से आने वाले समय में पर्यावरण का प्रभाव कम होगा, पर्यावरण से होने वाले नुकसानों को कम किया जा सकेगा, तो उसे यह पुरस्कार दिया जाएगा। इस पुरस्कार के अंतर्गत लगभग 50 मिलियन पाउंड दिए जा सकते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी, आप इसे याद रखेंगे। हमारे डिस्कशन का तीसरा टॉपिक मर्डर हॉर्नेस्ट और फरीपुस कैटरपिलर से संबंधित है। यूपीएससी ने 2020 में भी एक इसी प्रकार के प्रश्न पूछे थे, जिसमें पूछा गया था, कुछ ऐसे ही अजीब से नाम दिए गए और कहा गया कि ये किससे संबंधित हैं। ये उसी तरह का प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। आप याद रखेंगे, सबसे पहले फरीपुस कैटरपिलर ये क्या है? ये एक प्रकार का कीट है जो मुख्य रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में पाया जाता है और ये अपनी तरह का सबसे जहरीला कीट माना जाता है। अभी इनकी संख्या संयुक्त राज्य अमेरिका में लगातार बढ़ रही है, इसलिए ये न्यूज़ में है, तो आप इसे ध्यान रखें कि ये एक प्रकार का कीट है। ये देखने में कुछ इस प्रकार का होता है, इसे आप देख सकते हैं। अगर हम बात करें मर्डर हॉर्नेस्ट का, तो ये एक मधुमक्खी की तरह दिखने वाली प्रजाति है जो मुख्य रूप से या फिर स्थानिक रूप से दक्षिण पूर्वी एशिया, चीन या फिर ताइवान के क्षेत्र में पाई जाती है। लेकिन अभी ऐसा देखा गया है कि ये अमेरिका के तटवर्ती क्षेत्रों में भी पाए जा रहे हैं और इनकी संख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, इसलिए यह न्यूज़ में था, तो इसी वजह से हम इसे लेकर आए हैं। आप इसे याद रखें, मर्डर हॉर्नर, मर्डर हॉर्नेट। हालांकि ये मनुष्यों को काटता नहीं है, लेकिन यदि इनको ऐसा आभास होता है कि मनुष्यों की वजह से इनको नुकसान हो सकता है तो ये डंक मारते हैं, और यदि ये डंक मार देते हैं तो मनुष्यों के मरने तक का डर होता है। तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे। सामान्यतः काटते नहीं हैं, लेकिन काटेंगे तो मार देंगे। हमारे डिस्कशन का अगला टॉपिक जो है वो एक्वापोनिक्स से रिलेटेड है। क्या होता है एक्वापोनिक्स? फ्रेंड्स, ये कृषि करने की एक नई विधि है, नई तकनीक है। इसे आप समझने की कोशिश करें। यदि आप समझ जाएंगे, प्रीलिम्स में किसी भी प्रकार का स्टेटमेंट देगा तो आप आसानी से उसे कर लेंगे। देखिए, यहाँ दो प्रकार के चीज़ें रखी हुई हैं, दो प्रकार का डिब्बा रखा हुआ है। जो डिब्बा रखा हुआ है अलग-अलग, एक में पौधे उगाए जा रहे हैं, दूसरे में मछली पाली जा रही है। हम शुरू करते हैं इस वाले से। जो मछली है उन मछलियों के द्वारा कुछ समय तक इस पानी को उपयोग करने के बाद, यहाँ मलमूत्र करने के बाद इसे गंदा कर दिया जाएगा। ये जो पानी होगा, इस पानी को ले जाकर दूसरे टैंक में डाल दिया जाएगा। जब दूसरे टैंक में डाला जाएगा तो अब जितने भी कचड़े हैं जो मछलियों ने गंदा किया था अपने मलमूत्र के द्वारा या फिर किसी भी प्रकार से, तो उन तत्वों का उपयोग पौधों के द्वारा किया जाएगा। जब पौधे उन तत्वों का उपयोग कर लेंगे तो ये पानी साफ हो जाएगा। इस पानी को फिर से मछलियों का जो टैंक है, मछलियों का जो जार है, उस जार में डाल दिया जाएगा और ये चक्र चलता रहेगा। इस प्रकार की जो पद्धति है जिसमें मछली पालन और कृषि से संबंधित कुछ गतिविधियाँ दोनों एक साथ की जाती हैं तो उसे ही एक्वापोनिक्स कहते हैं। आप इसे ध्यान रखेंगे। ये पद्धति काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये एक पर्यावरण अनुकूल तकनीक मानी जा रही है, विशेष रूप से उन देशों के यहाँ जहाँ पर मछली भी पालने के लिए पानी नहीं होता, कृषि करने के लिए भी पानी कम होता है। तो अगर इस प्रकार की पद्धति अपनाई जाती है तो ये काफ़ी सफल सिद्ध हो सकती है, पर्यावरण के अनुकूल हो सकती है, तो आप इसे ध्यान रखें। हमारे डिस्कशन का पांचवा टॉपिक एनजीओ से रिलेटेड है। फ्रेंड्स, इससे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को हम आपको बताते हैं जिसे आपको याद रखना है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि ये करेंट में क्यों है। फ्रेंड्स, भारत में जितने भी एनजीओ हैं उन एनजीओ को कौन रेगुलेट करता है? गैर सरकारी संगठन है, उनको रेगुलेट कौन करता है? गृह मंत्रालय करता है। सबसे पहले आप इसे याद रखेंगे। कौन से प्रावधान के अंतर्गत रेगुलेट किए जाते हैं? एफ सी आर ए, यानी कि जो, अ, एनजीओ है, अगर वो एनजीओ या फिर गैर सरकारी संगठन विदेशों से अनुदान प्राप्त करता है तो उस अनुदान प्राप्ति की देखरेख गृह मंत्रालय के अंतर्गत एक अधिनियम के माध्यम से किया जाता है। उस अधिनियम का नाम है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, यानी कि एफ सी आर ए, विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम। ये 2002 में बना था, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। कौन से अधिनियम के माध्यम से रेगुलेट किया जाता है, किस मंत्रालय के अंतर्गत रेगुलेट किया जाता है, इसे आप ध्यान रखेंगे। भारत पूरी दुनिया में एक ऐसा देश है जहां पर सबसे ज़्यादा गैर सरकारी संगठन पंजीकृत हैं, तो आप इसे ध्यान रखें। पंजीकरण अलग-अलग तरह से हो सकते हैं, एक सोसाइटी के रूप में हो सकता है या फिर एक ट्रस्ट के रूप में हो सकता है, कुछ भी हो सकते हैं। अब हम देखते हैं कि ये न्यूज़ में क्यों था। फ्रेंड्स, हुआ ये है कि विदेशी अनुदान विनियमन अधिनियम 2020, जिसे अभी संशोधित किया गया है, उस संशोधन के अंतर्गत ये कहा गया है कि जितने भी एनजीओ हैं, अगर वो एनजीओ विदेशों से अंशदान प्राप्त करते हैं, विदेशों, विदेशों से अनुदान प्राप्त करते हैं, तो उनको नई दिल्ली में जो एसबीआई की शाखा है उसमें अपना खाता खोलना होगा और उसी खाता में वो विदेशों से अनुदान प्राप्त करेंगे। इसके अलावा किसी भी माध्यम से एनजीओ अनुदान प्राप्त नहीं कर सकते विदेशों से। तो ये प्रावधान किया गया है कि नई दिल्ली के एसबीआई के शाखा से ही वो अब विदेशी अनुदान प्राप्त कर सकते हैं। तो ये महत्वपूर्ण प्रावधान जोड़ा गया है, आप इसे याद रखेंगे। ये जो प्रावधान है वो 1 अप्रैल 2021 से लागू हो जाएगा।
हम चलते हैं आगे। हमारे डिस्कशन का छठा टॉपिक राजनीतिक दलों को प्रतीक चिन्ह यानी कि जो अलग-अलग पहचान चिन्ह होता है उसके आवंटन से संबंधित है। सबसे पहले इसमें आपको यही जानना है कि किसी भी राजनीतिक दल को, चाहे वो राष्ट्रीय दल हो, क्षेत्रीय दल हो या फिर पंजीकृत हो लेकिन राष्ट्रीय या क्षेत्रीय ना हो, तो उनको जो चुनाव चिन्ह होते हैं उनका आवंटन कौन करता है। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, चुनाव आयोग या फिर निर्वाचन आयोग जो है वो इन चिन्हों को आवंटन करता है। ये कुल मिलाकर दो प्रकार के होते हैं। एक ऐसा होता है जिसे हम आरक्षित कहते हैं, मतलब भारत में जो आठ राष्ट्रीय दल हैं और लगभग चौंसठ क्षेत्रीय दल हैं, इनको जो चुनाव चिन्ह दे दिया गया है फिर इसे पलटा नहीं जाएगा। जैसे कि कांग्रेस के लिए जो चुनाव चिन्ह है, बीजेपी के लिए जो चुनाव चिन्ह है वो बनी रहेगी, तब तक बनी रहेगी जब तक ये दल राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त किए हुए हैं। अगर ये राष्ट्रीय दल या फिर क्षेत्रीय दल के रूप में अपनी मान्यता को खो देते हैं तो उनके चुनाव चिन्ह को हटा दिया जाएगा। कुछ ऐसे चुनाव चिन्ह होते हैं जो स्वतंत्र होते हैं। चुनाव आयोग ने लगभग 200 ऐसे चुनाव चिन्हों को रखा हुआ है। वो साइकिल हो सकता है या फिर टायर हो सकता है या फिर बैग हो सकता है, ढोलक हो सकता है, मिर्च हो सकता है, गाजर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इस प्रकार के आवंटन करके रखे हैं और इन्हीं को बांटा जाता है। जो निर्दलीय होंगे उनको बांटा जाएगा। ऐसे अलग-अलग हर चुनाव के समय किया जाता है। ये आवंटन जो किया जाता है वो चुनाव चिन्ह आवंटन और आरक्षण संशोधन आदेश 2017 के अनुसार किया जाता है। इसमें आपको याद क्या रखना है, आवंटन कौन करता है, किस आदेश के माध्यम से किया जाता है, अभी वर्तमान में कितने दल राष्ट्रीय दर्जा प्राप्त किए हुए हैं और लगभग कितने दल हैं जो क्षेत्रीय दल के रूप में दर्जा प्राप्त किए हुए हैं। इन जानकारियों को आप याद रखेंगे। इसमें एक प्रावधान जो जुड़ा हुआ है जिसे आपको याद रखना है, जो स्वतंत्र चिन्ह होते हैं जिनको आवंटन किया जाता है, उसका आवंटन जब चुनाव के लिए कोई उम्मीदवार पंजीकृत कराने के लिए जाता है उस टाइम पर चुनाव चिन्ह का आवंटन किया जाता है। तो इसे आपको ध्यान रखना है। पहले आओ पहले पाओ का मामला है, मतलब जो सबसे पहले जाकर आवंटन, सबसे पहले जाकर पंजीकरण कराएगा आरओ के पास, तो उसको उसी के हिसाब से जो वो चुनना चाहता है वो मिल सकता है। राष्ट्रीय दल का दर्जा कैसे दिया जाता है, क्षेत्रीय दल का दर्जा कैसे दिया जाता है, आप लक्ष्मीकांत में जाकर देख लें। यदि आपके पास लक्ष्मीकांत नहीं है, मैंने यहाँ दिया हुआ है, आप ये स्टैटिक का पोर्शन है, इसे याद रखने की कोशिश करेंगे। यहाँ राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दोनों दलों का प्रावधान है। लक्ष्मीकांत में जो चीज़ नहीं दिया हुआ है उसे मैं आपको बता देता हूँ।
फ्रेंड्स, जो चुनाव चिन्ह का आवंटन सबसे पहले प्रावधान किया गया था वो 1968 में किया गया था। इसके लिए एक आदेश पारित किया गया, उसके बाद अब चुनाव चिन्ह का आवंटन किया जाना शुरू किया गया। 1967 तक तो एक ही दल हुआ करता था सामान्यतः, कांग्रेस, और वही जीत कर आ रही थी लगातार। 1968 से बहुदलीय व्यवस्था हो गई, नए नए संगठन बनाने बनने लगे, जनता दल और फिर भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी ऐसे 1991 में आई थी। तो इस प्रकार के फिर छोटे-छोटे दल बनने लगे, तो उसके लिए चुनाव चिन्ह के आवंटन करने का प्रावधान शुरू हुआ। तो इसी आदेश के अंतर्गत जो आदेश का अनुच्छेद 15 है, उस अनुच्छेद के तहत निर्वाचन आयोग प्रतिद्वंदी समूह अथवा किसी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के गुट द्वारा पार्टी का नाम तथा पार्टी प्रतीक चिन्ह आदि के दावों पर निर्णय लेता है। कहने का ये मतलब है कि कोई ऐसा अलग-अलग संगठन बन रहा है तो उसको पंजीकृत करना और पंजीकृत करने के बाद उसको चुनाव चिन्ह का आवंटन करना, चुनाव चिन्ह आवंटन करने के बाद कौन सा दल राष्ट्रीय दल है, कौन सा दल क्षेत्रीय दल है, इन सारे चीज़ों को तय करने का जो जिम्मेदारी सौंपा गया है वो निर्वाचन आयोग को है। किसके अंतर्गत? आदेश 1968 के अनुच्छेद 15 के अंतर्गत। ध्यान रखेंगे। अगला, मान लेते हैं कि कोई ऐसा दल है, जैसे कि अभी कांग्रेस की हम उदाहरण लेते हैं। कांग्रेस में जो मुख्य लोग कार्य कर रहे हैं वो प्रियंका गांधी और राहुल गांधी, हम इन दोनों को मानते हैं। हो सकता है कि कुछ समय बाद इन दोनों में विवाद हो जाए। प्रियंका गांधी कहें कि कांग्रेस मेरा है, रा-, राहुल गांधी कहें कि कांग्रेस मेरा है। तो इस मामले में जो चुनाव चिन्ह हाथ का चिन्ह है या फिर कांग्रेस जो नाम है वो किसको दिया जाएगा, प्रियंका गांधी को या फिर राहुल गांधी को? तो ये इस बात को तय कौन करेगा? राष्ट्रपति करेंगे, संसद करेगा या फिर चुनाव आयोग करेगा? तो फ्रेंड्स, इस बात को आप याद रखिए, भारत के निर्वाचन आयोग को ये अधिकार दिया गया है कि किसको कांग्रेस का नाम दिया जाए, किसको कांग्रेस का जो पहचान चिन्ह है, जो चुनाव चिन्ह है, उसको दिया जाए। ये चुनाव आयोग के द्वारा किया जाएगा, निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जाएगा। इसका प्रावधान भी 1968 के आदेश के अंतर्गत ही किया गया था, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। हम चलते हैं आगे। हमारे डिस्कशन का अगला टॉपिक जो है वो जीएस पेपर 2 से इसे आप जोड़कर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी कोरोना वायरस का संक्रमण है, जीएसटी कलेक्शन हो नहीं रहा है, उपकर के माध्यम से भी प्राप्ति नहीं हो रही है। हमने अपने पिछले डिस्कशन में देखा था कि जीएसटी क्षतिपूर्ति राज्यों को हर 2 महीने में मिलना है, लेकिन पिछले 6-7 महीने से मिले नहीं है, क्योंकि है ही नहीं भारत सरकार के पास भी उतने पैसे कि वो राज्यों का क्षतिपूर्ति करेगी। तो अब क्या हुआ है कि 20 राज्यों को केंद्र सरकार के द्वारा बाजार से उधारी लेने की अनुमति दी गई है।
अब सवाल ये उठता है कि जो राज्य हैं उनको बाजार से उधारी लेने के लिए क्या राज्य खुद से उधारी लेंगे या फिर केंद्र सरकार से अनुमति लेने के बाद वो उधार लेंगे? तो इसी से जुड़ा हुआ मामला है, हम इसे एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले यही कि अभी क्षतिपूर्ति हुई है, राज्यों के पास पैसा कम पड़ रहा है, तो अब केंद्र सरकार ने 20 राज्यों को अनुमति दे दिया है कि वो बाजार से उधारी ले सकते हैं। ऐसे राज्यों ने कहा था कि हमको कम से कम, मतलब जो टोटल कलेक्शन होना है, जो उधार लेने की क्षमता है, वो राज्यों के द्वारा कहा गया था कि 1 लाख करोड़ रुपए के आसपास हम लोगों को दीजिए अनुमति ताकि हम बाजार से उधारी ले सकें। लेकिन भारत सरकार ने उतना नहीं दिया है। उनको कहा गया है कि लगभग अड़सठ हजार, अड़सठ हजार आठ सौ पच्चीस करोड़ रुपए तक आप उधारी ले सकते हैं, इससे ज़्यादा उधारी नहीं ले सकते। तो ये अनुमति दी गई है वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग के द्वारा, तो इसलिए ये न्यूज़ में है। ये जो पैसे अभी बाजार से उठाए जाएंगे, बाजार से उधारी ली जाएगी राज्यों के द्वारा, वो पैसा जो होगा वो कहाँ से रिकवरी होगा? मतलब एक बार पैसा बाजार से उठा लिया गया तो फिर जिन लोगों से उधार लिया गया है उनको फिर कैसे वापस करेंगे, उनका जो ब्याज दर है उनको वापस कैसे करेंगे? इसे आपको याद रखना है कि जो मूलधन है या फिर जो ब्याज है वो जीएसटी उप, उपकर संग्रह के अंतर्गत किया जाएगा और इसी संग्रह के अंतर्गत ही उनको वापस भी किया जाएगा, ठीक है। और ये जो प्रावधान है वो 2022 से आगे बढ़ाया भी जा सकता है, अभी 2022 तक के लिए ही है, 2022 से आगे बढ़ाया भी जा सकता है, वो स्थिति के हिसाब से देखेंगे। अब सवाल ये उठता है कि क्या राज्य ऋण लेने के लिए केंद्र सरकार से अनुमति लेंगे? क्या ये आवश्यक है? जी हाँ, आवश्यक है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरानबे तीन के अंतर्गत ये प्रावधान किया गया है कि राज्यों पर केंद्र सरकार का पिछला बकाया होने के मामले में राज्य यदि ऋण लेना चाहता है तो केंद्र से इसके लिए सहमति लेना आवश्यक है। मतलब अभी वर्तमान स्थिति तो ये है कि भारत का 28 राज्य में से कोई ऐसा राज्य नहीं है जो भारत सरकार से ऋण लेके नहीं रखा है, हर राज्य उधारी में है। और इस स्थिति में निश्चित रूप से यदि राज्य बाजार से उधारी लेने के लिए जाता है तो इसके लिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरानबे के अंतर्गत अनुमति लेना ही लेना होगा।
और जब तक भारत सरकार अनुमति नहीं देगा तब तक वो राज्य ना तो बाहर से उधारी ले सकता है और न ही बाजार से, भारत के अंदर से उधारी ले सकता है, कहीं से नहीं ले सकता। इसे आप ध्यान रखेंगे। तीन सौ तिरानबे, दो सौ तिरानबे चार के अंतर्गत प्रावधान किया गया है कि केंद्र कुछ शर्तों के अधीन ऋण लेने की अनुमति दे सकता है। हालांकि शर्त कौन-कौन से होंगे इसके बारे में कुछ नहीं कहा गया है। इस बार जब पंद्रहवां वित्त आयोग गठित किया गया, पिछला बार किया गया था, मतलब 2018 से ही वो कार्य कर रही है, तो जब गठित किया गया तो केंद्र सरकार के द्वारा कहा गया था कि आप कुछ ऐसे मानदंड बताइए जिसके आधार पर शर्त लगाए जा सके कि कोई राज्य उधारी लेगा तो उसको कौन-कौन सी शर्तें पूरी करनी पड़ेंगी। अभी वित्त आयोग के द्वारा जितना, आ, आंकड़ा उपलब्ध कराया गया है, जो रिपोर्ट पेश की गई है, उसमें ये सलाह अभी भी नहीं दिया गया है। यानी कि कोई मानदंड तय नहीं है कि भारत सरकार यानी कि केंद्र सरकार के द्वारा कौन से वो मानदंड या फिर शर्त रखे जाएं जिनके आधार पर कोई राज्य बाजार से उधारी लेगा। अब ये पूर्ण रूप से वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर ही तय किया जाता है कि राज्य किस प्रकार से उधारी लेंगे या फिर केंद्र सरकार शर्त लगाएगी तो किस प्रकार से शर्त लगाएगी, ये वित्त आयोग सिफारिश देगा और उसी के आधार पर यह कार्य किया जाएगा। तो आप इसे ध्यान रखें। एक अन्य बात जो इसी से जुड़ी हुई है वो ये कि अगर राज्यों को कुछ शर्तें लगाई जाती हैं तो क्यों लगाई जाती हैं या फिर क्यों लगाई जानी चाहिए। तो ये इसलिए लगाई जानी चाहिए कि मान लेते हैं अगर शर्त बिना लगाए भारत सरकार कह देती है कि वेस्ट बंगाल जो है वो लगभग एक लाख करोड़ रुपए बाजार से उधारी ले लेती है। अगर बाजार से उधारी ले लिया जाता है तो बाजार में बचेगा क्या? लोगों के पास पैसा ही नहीं होगा। और यदि लोगों के पास पैसा नहीं होगा तो बाजार के किसी भी उद्योग को कैसे खरीदेंगे, किसी भी उत्पाद को कैसे खरीदेंगे? और यदि उत्पाद को नहीं खरीदेंगे तो जो उद्योग है वो क्यों अपना उत्पादन करेगा? और यदि उत्पादन नहीं करेगा तो रोजगार खत्म हो जाएंगे। पहला बात तो यह हो गया। दूसरा, मान लेते हैं कि बाजार से उधारी ले लिया गया, ले लेने के बाद राज्य सरकार क्या करेगी? उसे किसी जगह में इन्वेस्ट करेगी। यदि वो इन्वेस्ट कर रही है, लोगों के पास पैसे नहीं है, वो इन्वेस्ट कर रही है केंद्र सर, राज्य सरकार के द्वारा, लेकिन उद्योग पूर्ण रूप से केंद्र राज्य सरकार के द्वारा संचालित होगा ऐसा तो नहीं है। उस उद्योग, उस राज्य में उद्योगों को चलने के लिए निजी क्षेत्र भी तो कार्य करेगा। निजी क्षेत्र पैसा कहाँ से लाएगा? उसको भी तो बाजार से ही पैसे लेने पड़ते हैं। और यदि बाजार से पैसे लेने पड़ रहे हैं, जबकि पैसे को तो पहले ही केंद्र सरकार या राज्य सरकार के द्वारा उठा लिया गया है, तो इस स्थिति में एक ऐसा माहौल बनेगा जो राज्य या फिर केंद्र दोनों के लिए अहितकर होगा। तो इन्हीं स्थितियों से बचने के लिए राज्य केंद्र सरकार के द्वारा कुछ शर्तें लगाई जाती हैं और उन्हीं शर्तों के अंतर्गत राज्यों को कहा जाता है कि आप उधारी लें या फिर ना लें या फिर कम लें। तो आप इसे ध्यान रखेंगे, देश के वित्तीय हालत को ध्यान में रखते हुए ये शर्तें लगाई जाती हैं। हमारे डिस्कशन का आठवां टॉपिक जो है वो आदिवासियों के लिए प्रौद्योगिकी पहल से संबंधित है। अभी हाल फिलहाल में क्या हुआ है कि आईआईटी कानपुर और छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा जो आदिवासी समूह हैं, जो लोग अलग-अलग चीज़ों का उत्पादन करते हैं, इकट्ठा करते हैं जंगलों से, उनको सही-सही कीमत उपलब्ध कराने और उनको फ़ायदा पहुंचाने के लिए एक पहल की शुरुआत की गई है। उसे ही आदिवासियों के लिए, आदिवासियों के लिए प्रौद्योगिकी पहल कहा, कहा गया है। क्या है ये पहल? तो फ्रेंड्स आप ध्यान से सुनेंगे। उद्यमिता और कौशल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत, उद्यमिता और कौशल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत एमएसएमई मंत्रालय के सहयोग के साथ ट्राइफेड के द्वारा आदिवासी, आदिवासियों के लिए प्रौद्योगिकी पहल की शुरुआत की गई है। इस पहल को शुरू कौन किया है? ट्राइफेड। किसके सहयोग से? एमएसएमई के सहयोग से। कौन से कार्यक्रम के अंतर्गत? उद्यमिता और कौशल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत। समझ लिया? आगे क्या किया जाएगा इस कार्यक्रम के अंतर्गत? इस कार्यक्रम का उद्देश्य ये है कि जो आदिवासी समुदाय है, आदिवासी समूह है, उन लोगों के पास जो भी पारंपरिक ज्ञान है, चाहे वो टोकरी बनाने से रिलेटेड है, आयुर्वेद से रिलेटेड है, जंगली उत्पाद से रिलेटेड है, कोई भी ज्ञान हो, यदि उनके पास कोई कौशल है, जैसे लकड़ी का उपयोग करके वो बहुत सारे ऐसे उत्पाद बनाते हैं, तो वो जो भी कौशल है, उन कौशलों को प्रोत्साहित करने के लिए, यदि वो मधुमक्खी के छत्ते से मधु, मधु निकाल के भी लेकर आते हैं, हनी निकाल कर भी लेकर आते हैं, तो उनको सही कीमत नहीं मिल पाती। तो उनको कैसे ब्रांडिंग किया जाए, कैसे उनको पैकेजिंग किया जाए, उनका विपणन कैसे हो, इस प्रकार के कौशल सिखाए जाएंगे उन आदिवासी समुदायों को। किसके माध्यम से? वन धन विकास केंद्र के माध्यम से। ठीक है, इतना आपने समझ लिया। अब हम ये देखते हैं कि वन धन विकास केंद्र जो है वो क्या होता है। वन धन विकास वन धन योजना के अंतर्गत वन धन केंद्र की स्थापना की गई थी। वन धन केंद्र क्या होता है? ये एक प्रकार के स्वयंसेवक समूह यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप जो होते हैं उनका एक संगठन होता है। मतलब सबसे पहले तो सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाया जाएगा जिसमें लगभग 20 लोग होंगे। एक एक हेल्प सेल्फ हेल्प ग्रुप को मिलाकर यदि पाँच पंद्रह ऐसे सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं तो उन पंद्रह सेल्फ हेल्प ग्रुप को मिला करके एक वन धन केंद्र बनाया जाएगा। ठीक है, सबसे पहले सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाया जाएगा जिसमें बीस, कम से कम बीस लोग होंगे। अलग-अलग पंद्रह सेल्फ हेल्प ग्रुप को मिला करके एक वन, वन धन केंद्र बनाया जाएगा। कैसे बनेगा आपने देख लिया। किसके अंतर्गत कार्य करेगा वन धन केंद्र? ट्राइफेड के अंतर्गत। ट्राइफेड किसके अंतर्गत आता है? जनजाति मामलों के मंत्रालय के अंतर्गत। कहाँ ये लागू है? भारत के अट्ठाईसों राज्यों में लागू है। ठीक है, क्या किया जाएगा इसके अंतर्गत? सिंपल है, आसान है। आदिवासी लोगों के द्वारा जो जंगलों में रहते हैं, बहुत सारे ऐसे जंगली उत्पादों को इकट्ठा करते हैं। उन उत्पादों को कैसे ब्रांडिंग किया जाए, कैसे पैकेजिंग किया जाए, कैसे प्रोसेसिंग किया जाए, उनके जीवन काल को कैसे बढ़ाया जाए, उनको इकट्ठा करने के बाद बाजार में कैसे बेचा जाए, उनको कैसे अंतर्राष्ट्रीय बाजार तक पहुंचाया जाए, इन सब चीज़ों को यहाँ पर वार्ता की जाती है, दिशा निर्देश दिए जाते हैं। तो यही है वन धन केंद्र। आपने समझ लिया। हम चलते हैं आगे। हमारे डिस्कशन का अगला टॉपिक जो है, नवा टॉपिक जो है, वो इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क से संबंधित है। ई विन क्या है, आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे। उससे पहले यदि हम बात करें जीएस पेपर का, तो जीएस पेपर तीन से आप इसे जोड़कर देख सकते हैं, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। फ्रेंड्स, ये एक ऐसा नेटवर्क है, यहाँ पर लिखा हुआ है नेटवर्क, ये ऐसा नेटवर्क है, इसे आप आसान भाषा में ऐसे समझें, ये हमारा प्यारा भारत, जम्मू कश्मीर का इलाका। अब देखिए, मान लेते हैं कि कोई बीमारी है, वो जम्मू कश्मीर में है और उसके लिए टीके की ज़रूरत है, लेकिन वर्तमान में जम्मू कश्मीर में वो टीका नहीं है, वो टीका है अभी तमिलनाडु में। ज़रूरत उस टीके की कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। टीका प्रेजेंट कहाँ है? अवेलेबल है अभी ये तमिलनाडु में। तो इसे होना कहाँ चाहिए? जम्मू कश्मीर में। इसका पता कैसे चलेगा? इस नेटवर्क के माध्यम से। इसीलिए इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क स्थापित किया गया है कि कहाँ पर कौन सी बीमारी है और उसके लिए टीका कहाँ पर है, इसको आपस में जोड़ दिया जाएगा और जिस चीज़ की ज़रूरत जहाँ है समय पर उसकी उपलब्धता सुनिश्चित हो सकेगी। यानी कि टीकों को सही समय पर सही जगह उपलब्ध कराने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क की स्थापना की गई है। किसके अंतर्गत की गई है? केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत। कौन से कार्यक्रम के अंतर्गत की गई है? राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत। तीन ही जानकारियां हैं, इन तीनों जानकारियों को ही आपको याद रखना है। चलते हैं आगे। इसके लाभ यहाँ पर दिए गए हैं कि कौन से कौन से फायदे अभी तक हुए हैं इस नेटवर्क को स्थापित करने के बाद। काफ़ी आसान है, पीडीएफ के माध्यम से आप पढ़ लेंगे। अच्छा, ख़त्म हो गया। तो फ्रेंड्स, ये हमारा आज का डिस्कशन था। हम अपने आज के डिस्कशन को यहीं रोकते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए। आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइए। Thank you, thank you very much.